कदम कदम बढ़ाए जा, खुशी के गीत गाए जा। नमस्कार, मैं हूं प्रीति सक्सेना और कहते हैं ना कि हम बढ़ेंगे तो समाज बढ़ेगा और समाज बढ़ेगा तो देश बढ़ेगा। कहीं ना कहीं इसी सोच को रखते हुए जैन इंटरनेशनल ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन झीलों की नगरी यानी कि udaipur में एक कार्यक्रम आयोजित हुआ 20 मार्च को, जिसमें सोच रखी गई कि जैन समाज के युवा और जैन समाज का वर्ग किस तरह से सरकार द्वारा बिजनेस में दी जाने वाली पॉलिसीज़ का फ़ायदा उठा सकते हैं और उनका फ़ायदा लेकर के आगे बढ़ सकते हैं और अपना नया व्यवसाय शुरू कर सकते हैं। इसी संदर्भ में ये एक सेमिनार आयोजित किया गया जिसमें जयपुर के जाने माने, हम यूँ कहें कि राजस्थान के जाने माने गवर्नमेंट पॉलिसीज़ के एक्सपर्ट vishnu goyal जी को आमंत्रित किया गया। तो आइए आगे लेकर के चलते हैं आपको और किस तरह से इस कार्यक्रम में vishnu goyal जी ने पॉलिसीज़ के बारे में बताया, लोगों ने अपने सवाल जवाब किए और किस तरह से इस सेमिनार को एक आयाम तक पहुंचाया। तो सबसे पहले कहते हैं कि लेते हैं उसका नाम, उस ईश्वरीय शक्ति के वंदन के साथ करते हैं हर शुभ काम। तो सबसे पहले आनंद भुटालिया जी ने कार्यक्रम की शुरुआत की नमोकार मंत्र के द्वारा। तो आइएगा सुनते हैं ये नमोकार मंत्र।
जय जिनेन्द्र साहब। माननीय udaipur चैप्टर के चेयरपर्सन श्री राजेंद्र सुराना साहब, नाहटा साहब, JITO प्रोफेशनल फोरम के हेड शाह साहब एवं आज के विशिष्ट अतिथि प्रेजेंटर स्पीकर श्री vishnu goyal साहब एवं सभी पधारे हुए सभी सम्माननीय पार्टिसिपेंट्स, आप सभी का मैं JITO udaipur की तरफ से हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। हम एक नौकार मंत्र का पाठ करेंगे। नमो अरिहंताणं, नमो सिद्धाणं, नमो आयरियाणं, नमो वज्रायाणं, नमो लोये सर्व साहुणं। एसो पंच नमोकारो सर्व पावपणाशनो मंगलाणं च सर्वेसिं पढमं हवै मंगलम।
नमोकार मंत्र से शुरुआत के बाद अब चलते हैं अतिथि देवो भव की परंपरा की ओर। हम राजस्थानी हैं और हमारे राजस्थान में कहा जाता है, सोनेरी धरती जठे चांदी रो आसमान, रंग रंगीलो रस भरो मारो प्यारो राजस्थान। तो संस्था के सदस्यों ने और पदाधिकारियों ने स्वागत किया हमारे इस सेमिनार के एक्सपर्ट vishnu goyal जी का हमारी राजस्थानी पगड़ी और इस साफे के साथ।
हमें आज कुछ रुचिकर प्रेजेंटेशन के लिए श्री vishnu goyal साहब हमारे बीच उपस्थित हैं और गोयल साहब का ऊपर बनाकर स्वागत करें।
आपका बहुत बहुत स्वागत सर।
सुनते आ रहे हैं हम JITO, आखिर ये JITO क्या करता है, उसकी क्या एक्टिविटीज़ हैं, इन सारी बातों को जानने के लिए हम सुनना चाहेंगे आप सबके बीच में JITO udaipur के चेयरमैन श्री Rajkumar Surana जी को।
जय जिनेन्द्र। JITO udaipur के सदस्य और पधारे हुए अतिथिगण का मैं JITO की इस वार्ता के अंदर में तहे दिल से स्वागत और अभिनंदन करता हूं। विष्णु जी गोयल का भी मैं स्वागत करता हूं एक बार पुनः। विष्णु जी गोयल अपने सब्जेक्ट के काफ़ी जानकार हैं। आपको सुनने के बाद में ऐसा लगेगा कि सब्जेक्ट के बारे में काफ़ी उनको आपके नॉलेज आप रखते हैं। ये एक JITO एक देशव्यापी संस्था है। जो लोग JITO के सदस्य नहीं उनको मैं थोड़ा सा मतलब अवगत करा दूं JITO के बारे में। हाँ, इंडिया में 70 चैप्टर है JITO के, इंटरनेशनल 12 चैप्टर्स हैं और करीब 20,000 सदस्य JITO से जुड़े हुए हैं। JITO ऐसी संस्था है जिसमें महावीर भगवान को फॉलो करने वाले सभी सेक्ट के लोग इसके अंदर में आप समाहित हैं। और JITO का मेन उद्देश्य है या इकोनॉमिक या एम्पावरमेंट, आपस में किस तरह व्यापार बढ़ाया जाए ताकि एक दूसरे का आप सामाजिक या उत्थान हो। JITO और भी बहुत सारे कार्य कर रहा है जिसमें आप विशेष मैं आपको बताना चाहूँगा बच्चों को एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज के लिए प्रोत्साहित करना। JITO के 4-5 जगह या हॉस्टल्स हैं जहां से वो अपने निःशुल्क, लगभग निःशुल्क उन बच्चों को रहने की, खाने की और कोचिंग की सुविधाएं प्रदान करता है।
तो लीजिएगा, आगे बढ़ते हैं और अब वक्त आ गया है उस समय का कि जो हमारे आज के प्रोग्राम के एक्सपर्ट हैं उन्हें हम सुनने जाएंगे। इस कार्यक्रम के कन्वीनर और सीए Anil Shah ji के द्वारा परिचय दिया गया हमारे इस सेमिनार के एक्सपर्ट vishnu goyal जी का।
विष्णु जी गोयल वैसे अपने जो ये सब्जेक्ट है उसके मास्टर हैं, तो उनका परिचय तो उनके सब्जेक्ट से अपने आप हो जाएगा। ये Rajasthan industrial policy, UIT norms, अपने रिसोर्ट्स एंड होटल्स, इन सब के अंदर काफी डिटेल जानकारी रखते हैं और मैं कह सकता हूं कि इन सब के इंसाइक्लोपीडिया हैं राजस्थान के।
तो आइएगा, बिना किसी देरी के आगे बढ़ते हैं और अब हम सुनना चाहेंगे हमारे इस सेमिनार के एक्सपर्ट vishnu goyal जी को, जिन्होंने इस दौरान हमें बहुत सारी पॉलिसीज़ के बारे में बताया, जिसमें से कुछ खास थी जैसे कि Rajasthan investment promotion scheme, apartment ownership, land tax and tourism policies और इसके अलावा अन्य बहुत सारी स्कीम्स के बारे में हमें बताया। तो आइएगा देखते हैं इस वीडियो के दौरान उन सारी पॉलिसीज़ की इंफॉर्मेशन vishnu goyal जी के द्वारा।
तो बिजनेस के लिए rajasthan goverment की बहुत सारी स्कीम्स है। पहले क्या होता था, बिजनेस को सिलेक्ट करना है तो हम अपने किसी रिलेटिव से पूछते थे, किसी भी कोई भी अपना फ्रेंड जो बिजनेस कर रहा है, जो अपना ट्रेडिशनल बिजनेस कर रहा है, हम उसको अपना ले लेते हैं। लेकिन नहीं, अब आप कोई भी बिजनेस कर रहे हैं तो आपको सबसे पहले गवर्नमेंट पॉलिसीज के बारे में जानकारी होनी जरूरी है। इंसेंटिव क्या है, सब्सिडीज क्या है, वर्ल्ड में क्या चल रहा है, इंडिया में नहीं वर्ल्ड में क्या चल रहा है, वर्ल्ड में किस तरह के चेंजेज आ रहे हैं, उन सबको देखते हुए आपको बिजनेस सेलेक्ट करना चाहिए। मैं आपको जो rajasthan goverment की स्कीम्स है सबसे पहले मैं उनके बारे में बता देता हूं। हम आज डिस्कस करने जा रहे हैं राजस्थान इन्वेस्टमेंट प्रमोशन scheme 2019 के बारे में। सेकंड हम डिस्कशन करेंगे MLUPY मुख्यमंत्री लघु उद्योग प्रोत्साहन योजना में। फिर हम डिस्कस करेंगे agro processing, agri business, agro export policy के बारे में। फिर बहुत सारी पॉलिसीज है, टूरिज्म पॉलिसी है, एक्साइज पॉलिसी है, land टैक्स है, यूडी टैक्स है, land से संबंधित, बिजनेस से संबंधित। मैं आपको कोशिश करूंगा कि सारी पॉलिसी को अलग अलग तरीके से समझा देता हूं। अब हम जब कोई भी बिजनेस स्टार्ट करेंगे तो मैं आपको सबसे पहले इंस्टेंट बेनिफिट के बारे में बताने जा रहा हूं। दो ऐसे इंस्टेंट बेनिफिट है जिसमें आपको अपना बिजनेस स्टार्ट करते ही तुरंत उसका आपको बेनिफिट मिल जाएगा। आपको किसी भी तरह के लिए गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में रिफंड के लिए नहीं लगाना है चक्कर, मतलब वो ऐसे बेनिफिट है जो आपको पे ही नहीं करने हैं, आपको किसी भी तरह के डिपार्टमेंट में चक्कर लगाने की जरूरत नहीं है। सबसे पहले किसी भी बिजनेस को हम स्टार्ट करेंगे तो हमें रिक्वायरमेंट रहेगी land की। आपको land परचेज करना है, लीज पे लेना है, किसी भी तरह की land, चाहे आप एग्रीकल्चर land ले रहे हैं या कन्वर्टेड land ले रहे हैं, रेजिडेंशियल land ले रहे हैं, लेकिन आपका पर्पज है कि मुझे उस पर इंडस्ट्री लगानी है, होटल लगाना है, हॉस्पिटल बनाना है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट बनाना है। तो आपको एजुकेशनल इंस्टीट्यूट के लिए नहीं है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट के लिए 50% की रिबेट है पुरानी पॉलिसी में। ये आप करना चाहते हैं तो जो सबसे पहले अपन रजिस्ट्री कराएंगे उसके अंदर राजस्थान इन्वेस्टमेंट प्रमोशन scheme 2019 में 100% की छूट दी गई है। छूट दी गई है, इसका मतलब आपको जमा ही नहीं कराना है, आपको अप्लाई करना है, एंटाइटलमेंट सर्टिफिकेट आपको जारी हो जाएगा। फिर आप जब भी रजिस्ट्री कराने जाएंगे तो हम उस समय वो एंटाइटलमेंट सर्टिफिकेट सब रजिस्ट्रार को सबमिट करेंगे और वो आपको इंस्टेंट तुरंत आपको वो बेनिफिट दे देगा। इसमें कोई रिफंड का चक्कर नहीं है। जब भी हमको रजिस्ट्री कराते हैं जो इंस्टेंट बेनिफिट है वो है कन्वर्जन चार्जेज का। आपको जब उस जो land ली है आप उसको कन्वर्ट कराते हैं तो उसमें 100% एग्जम्पशन है कन्वर्जन चार्जेज का।
अब देखिए, मैं आपको सबसे पहले कुछ टिप्स देना चाहता हूं land परचेज करने में और कन्वर्जन चार्जेस कराने के अंदर। जो land आप परचेज कर रहे हैं, मेरा है कि आप देखिए कि land के अंदर जो आपका इन्वेस्टमेंट होता है, आप अपने पूरे प्रोजेक्ट की कॉस्ट कर लीजिए कि कितना प्रोजेक्ट हमें करना है, तो land में इन्वेस्टमेंट आपका 20% से ज्यादा नहीं होना चाहिए सक्सेसफुल बिजनेस के लिए। बहुत से जने land के प्राइम लोकेशन पे land ले लेते हैं, land में बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट कर देते हैं, तो जो उनका प्रोजेक्ट है ना वो सफल होने का चांसेस बहुत कम रहता है। तो यदि आप ग्रामीण इलाके में land लेंगे तो आपका कन्वर्जन चार्जेज 100% एग्जेम्पशन है, आपको सिंगल पैसा जमा नहीं कराना है। लेकिन आपने land यदि अर्बन एरिया में ली तो आपको कन्वर्जन चार्जेज की छूट है, डेवलपमेंट चार्जेज की छूट है, लेकिन आपको उसमें लीज मनी जमा करानी पड़ेगी, उसका बीएसयूपी फंड जमा कराना पड़ेगा, 5% फैसिलिटी का भी पे करना पड़ेगा, और जो ये सारा चार्जेज मिला के काफी अमाउंट हो जाता है। यदि आपको अपने प्रोजेक्ट के लिए बड़ी land की रिक्वायरमेंट है तो मेरा सजेशन है कि आप ग्रामीण इलाके के अंदर land को सिलेक्ट कीजिए। अब land परचेज करते समय कुछ बेसिक चीजों की आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले एग्रीकल्चर land जब हम परचेज कर रहे हैं तो हमें यह देखना है कि वो land का टाइटल क्लियर है, तकासमा तरमीन, मतलब जो भी आप land परचेज कर रहे हैं उसका तकासमा तरमीन क्लियर होना चाहिए। वो land रोड पे होनी चाहिए, मतलब कम से कम रिकॉर्ड के अंदर मौके पे रोड बनी हुई हो या रिकॉर्ड के अंदर रोड अवेलेबल होनी चाहिए। सेकंड, वहां कोई हाई पावर टेंशन लाइन नहीं जानी चाहिए। फोर्थ, आपको ये देखना चाहिए कि जो land आप परचेज कर रहे हो 1950 में क्या थी, आज मौके पे जरूरी नहीं है land सही है, लेकिन मान लो 1950 में वहां पर कोई नदी नाला तालाब था या 1950 के रिकॉर्ड में कोई नदी नाला तालाब था, तो फिर आपको land कन्वर्जन में बहुत प्रॉब्लम आएगी और land उसका कन्वर्जन नहीं होगा। तो हम यहाँ बिजनेस स्टार्ट करने के लिए land ले रहे हैं, लेकिन आपने land लेने से पहले उसकी प्रॉपर इंक्वायरी नहीं की तो हमें बिजनेस स्टार्ट करना तो दूर हो जाएगा और हम land के चक्कर में ही फंस जाएंगे। तो जब भी आप land परचेज करें तो सबसे पहले उसकी प्री इंक्वायरी करें कि आपको कितनी land की रिक्वायरमेंट है, उस 1950 में उसकी जमाबंदी क्या है। सेकंड, आपको उसको पीटी सर्वे भी कराना चाहिए। आप land देख रहे हैं कि land ये 5 बीघा है, लेकिन आपको उसका पीटी सर्वे कराना चाहिए। और आजकल बहुत सारी टेक्नोलॉजी आ गई, वो आपको बताइए कि ये जो land आप खरीद रहे हैं वो जितनी इसमें रिकॉर्ड में उतनी है, वो land वहीं पर है। बहुत सी बार मैंने देखा है कि land खरीद यहाँ की रहे हैं और वो आधा किलोमीटर दूर land होती है, क्योंकि खसरों का फर्क पड़ जाता है। तो land परचेज करते समय आप प्रोफेशनल्स की सेवा ले, उसको देखे, पूरा सब हो जाए तो फिर आप land परचेज करिए। अर्बन एरिया में आप land परचेज कर रहे हैं तो आपको मास्टर प्लान का पूरा ध्यान रखना है।
जो अर्बन एरिया का मास्टर प्लान बना हुआ है और वहां पे हर चीज का फिक्स किया हुआ है कि ये रेजिडेंशियल है, ये कॉमर्शियल है, ये पेरिफेरी बेल्ट है, और उसके अंदर फिक्स किया हुआ है कि इनमें क्या क्या चीज परमिसेबल होगी। जो आप करना चाहते हैं तो अर्बन एरिया में पहले क्लियर कर लीजिए कि क्या चीज है, हमें यहाँ से परमिशन मिलेगी या नहीं मिलेगी, उसके बाद में आप land परचेज कीजिए। land परचेज करने के बाद में आपको उसका नॉमिनेशन कराना है। आजकल ऑनलाइन रजिस्ट्री हो गई तो रूरल में आपने ग्रामीण इलाके में land परचेज की है तो आपका नामांकन ऑटोमेटिक खुल जाएगा। यदि आपने अर्बन एरिया में की है तो आपको उसको नामांकन खुला, यदि कन्वर्टेड land है तो आपको उसमें नाम ट्रांसफर कराना पड़ेगा। land आपने परचेज कर ली, कन्वर्जन का हो गया। अब आप चाहते हैं कि हमें गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के अंदर कन्वर्जन में बहुत टाइम लग जाता है तो हमारा बिजनेस काफी डिले हो जाएगा। तो मैं आपको बताने जा रहा हूं एमएसएमई ऑडियंस के बारे के अंदर। ये एक ऐसा ऑडियंस है जिसमें आप विदाउट कन्वर्जन, जी हां साथियों, without conversion, without building plan approval, first day से ही आप अपना काम शुरू कर सकते हैं। कोई भी गवर्नमेंट एजेंसी, कोई भी गवर्नमेंट एजेंसी, मैं बात कर रहा हूं तहसीलदार की, अमीन की, पटवारी की, यूआईटी की, कोई भी आपके उस जगह पर 3 साल तक किसी भी तरह के अप्रूवल और परमिशन के लिए आपके प्रीमिसेस पे नहीं आएगी। तो ये गवर्नमेंट ने बहुत अच्छा जो इकोनॉमिक एम्पावरमेंट के लिए, इंडस्ट्रीज को बढ़ावा देने के लिए ये एक्ट लाया है। आप अपना काम इसमें तुरंत शुरू कर सकते हैं, आपको कन्वर्जन चार्जेस, land कन्वर्जन का वेट करने की जरूरत नहीं है। ये जो एक्ट है ये रूरल में, अर्बन में, सभी जगह पर लागू होता है। आपको क्या ध्यान रखना है केवल कि जो भी आप land ले रहे हैं वो लीगली कन्वर्ट हो सकती है या नहीं हो सकती। यदि हो सकती है तो आप तुरंत अपना काम शुरू कर दीजिए। सेकंड, आपको प्रॉपर सेटबैक छोड़ना है, क्योंकि 3 साल बाद तो हमें कन्वर्जन कराना ही है, और यदि आपने प्रॉपर सेटबैक नहीं छोड़ा तो उसमें पेनल्टी लग जाएगी। तो आपको proper setback as per rules छोड़ना है, उसके बाद में आप अपना कंस्ट्रक्शन करा दीजिए। अब आपने कंस्ट्रक्शन करा दिया और 3 साल बाद में कन्वर्जन के लिए अप्लाई करेंगे तो जो भी कन्वर्जन अथॉरिटी है वो आपके ऊपर आपको कहेगी साहब आपने बिल्डिंग कैसे बनाई, तो हमारा वो रजिस्ट्रेशन कराया हुआ है, तो हम कहेंगे साहब हमने इस एक्ट में कराया है, तो आपके ऊपर कोई पेनल्टी नहीं लगेगी। इसके अंदर एक प्लानिंग हो रहा है कि कन्वर्जन चार्जेज में अर्बन के अंदर है आपकी land, तो आपको लीज मनी वगैरह ये सब जमा कराना पड़ता है, तो कई बार ये अमाउंट काफी ज्यादा बन जाता है, बिल्डिंग प्लान का अमाउंट भी ज्यादा बन जाता है। तो आप अपना जो ये खर्च करने वाला अमाउंट है इसको आप 2 साल के 3 साल के लिए पोस्टपोन भी कर सकते हैं। आपको इमीडिएटली खर्च करने की जरूरत नहीं है, आप अपना काम शुरू कर दीजिए, अप्लाई कर दीजिए, और आपके पास 3 साल का टाइम पीरियड है, आपकी फाइल प्रोसेस में शुरू हो जाएगी और 3 साल के अंदर आपका कन्वर्जन हो जाएगा। 6 महीने का इसमें ग्रेस पीरियड भी दिया गया है, मतलब अपने पास 3.5 साल का टाइम है, 3.5 साल बाद में अपन land कन्वर्ट करा लेते हैं और अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं।
land आपने ले ली, कन्वर्जन हो गया, आपने अपना काम शुरू कर दिया। अब आप बैंक के अंदर लोन लेने के लिए जाएंगे, क्योंकि है ना बिना अमाउंट के नहीं चलता है। तो अब मैं आपको बताने जा रहा हूं MLUPY scheme के बारे में, मुख्यमंत्री लघु उद्योग प्रोत्साहन योजना। इसके अंदर बैंक से जो भी आप लोन लेंगे उसके अंदर इंटरेस्ट subsidy दी गई है। इंटरेस्ट subsidy है, यदि आपका लोन अमाउंट 25 लाख तक का है तो गवर्नमेंट आपको 8% इंटरेस्ट subsidy दे रही है। यदि आपका लोन अमाउंट 5 करोड़ तक का है तो इसमें 6% इंटरेस्ट subsidy है, और यदि लोन अमाउंट 10 करोड़ तक का है तो आपको 5% इंटरेस्ट subsidy दी जाएगी। ये जो इंटरेस्ट subsidy है वो आपको 5 साल तक मिलेगी। अब आप कहेंगे कि किस तरह से मिलेगी? सबसे पहले आप बैंक में जाएंगे और आप बैंक को कुछ नहीं बताना है कि साहब हम ये scheme लेंगे ये नहीं लेंगे। बैंक से हमें सैंक्शन, क्योंकि बैंक को तो जो बैंक इंटरेस्ट ले रहा है वो पूरा मिलेगा। बैंक से अपने सैंक्शन लेटर ले लिया, सैंक्शन लेटर लेने के बाद में हम DIC में अप्लाई करेंगे इंटरेस्ट subsidy के लिए, और जो ये इंटरेस्ट subsidy है वो आपको सैंक्शन हो जाएगी। सैंक्शन होने के बाद में 5 साल तक आपको कंटिन्यूस इंटरेस्ट subsidy मिलेगी। इसकी टर्म्स कंडीशन ये है कि आपको क्वार्टरली हर 3 महीने के अंदर आपकी इंस्टॉलमेंट चली जाएगी, फिर वहां से रिपोर्ट आ जाएगी। रिपोर्ट आने के बाद में गवर्नमेंट के द्वारा आपका इंटरेस्ट अमाउंट उसमें ट्रांसफर कर दिया जाएगा। मैं आपको उदाहरण देख के बताना चाहता हूं कि जैसे बैंक ने मान लो आपको 9% के अंदर 4 करोड़ रुपए का लोन सैंक्शन किया, तो बैंक को तो 9% पूरे मिलेंगे, लेकिन गवर्नमेंट आपको 6% इंटरेस्ट वो आपके अकाउंट में ट्रांसफर कर देगी। तो इसके लिए टर्म लोन और सीसी लिमिट दोनों पे यह है। बहुत से ना कहते हैं जैसे हमारा एग्जिस्टिंग लोन है तो एग्जिस्टिंग लोन पे नहीं मिलेगी, और कोई आप पुराने लोन को बंद करके आपको जो भी इसमें न्यू इंडस्ट्रीज के लिए मिलेगी, जिसमें आपको अपना प्रोजेक्ट रिपोर्ट सबमिट करनी पड़ेगी, उसमें आपको अपना plant and machinery term loan में आपने क्या लिया है वो सारी चीज सबमिट करेंगे। सीसी लिमिट को आप यूटिलाइज करेंगे, आपने सीसी लिमिट ले ली, यूटिलाइज नहीं किया, इंटरेस्ट आपका लग नहीं रहा है तो आपको subsidy नहीं मिलेगी। जो आप यूटिलाइज करेंगे उस अमाउंट पे आपको subsidy मिलेगी। MLUPY scheme rural में, अर्बन में, सभी एरिया में, सभी तरह की इंडस्ट्रीज पे, इवन ट्रेडिंग कंसर्न पे भी यह scheme लागू होती है। तो हमें सबसे पहले land कन्वर्ट हो गया, उसके बाद में परचेज कर लिया, इंटरेस्ट subsidy मिल गई। अब इसके बाद में आप अपना काम शुरू करेंगे तो आप सोचेंगे कि कुछ कैपिटल subsidy भी है क्या? जी हाँ साथियों, rajasthan goverment की तरफ से बहुत सारी scheme है जिसमें अलग अलग कैपिटल subsidy भी दी गई है। मैं सबसे पहले बात करना चाहता हूं रिप्स के अंदर राजस्थान इन्वेस्टमेंट प्रमोशन scheme, उसके अंदर कैपिटल subsidy का प्रोविजन किया गया है। और ये जो कैपिटल subsidy है ये अलग अलग सेक्टर वाइज दी गई है। अलग अलग सेक्टर के हिसाब से आपको सर्टेन अमाउंट इन्वेस्ट करना होता है, उसके अंदर प्लांट एंड मशीनरी उतनी लगानी होती है, तो उसका 20%, 10% अलग अलग सेक्टर है, बहुत सारे सेक्टर बने हुए हैं। मैं आपको कुछ सेक्टर्स का उदाहरण देता हूं। सबसे पहले अपने udaipur के हिसाब से टूरिज्म सेक्टर, टूरिज्म सेक्टर को भी थर्ड सेक्टर में ले लिया गया है।
यदि आपका प्रोजेक्ट 5 करोड़ से ज्यादा है, प्रोजेक्ट 5 करोड़ से ज्यादा है तो आपको 25 लाख रुपए की कैपिटल subsidy दी जाएगी। कैपिटल subsidy कब मिलेगी? जब आपका वर्क शुरू हो जाएगा, आप फर्स्ट सेल बिल जारी कर देंगे, फिर आप subsidy के लिए अप्लाई करेंगे और आपका जो प्रोजेक्ट है 5 करोड़ से ज्यादा है और प्लांट एंड मशीनरी आपकी 2 करोड़ तक की है, तो 2 करोड़ तक की प्लांट एंड मशीनरी का 25% यानी 50 लाख रुपए आपको गवर्नमेंट के द्वारा कैश subsidy दी जा रही है टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए। इसी तरह से एग्रो प्रोसेसिंग के अंदर भी subsidy है, फूड प्रोसेसिंग के अंदर भी subsidy है, फार्मास्यूटिकल में भी है, टेक्सटाइल में भी है, एमसेंट के अंदर भी है, बहुत सारे जो अलग अलग है उसके अंदर subsidy है, हॉस्पिटल के लिए भी subsidy है। तो उनमें सब में है कि एक सर्टेन अमाउंट आपको इन्वेस्ट करना है, उसके हिसाब से आपको ये subsidy दी जा रही है। जो गवर्नमेंट ये subsidy दी जा रही है, ये इसमें न्यू प्लांट सबसे पहले लोन लेना जरूरी है, क्योंकि ये जो जितनी भी सब्सिडीज है वो बैंक लोन से अटैच है कि जब आप लोन लेंगे तो आपका प्रोजेक्ट अप्रिसिएशन होगा, उसके बाद में आपको subsidy डिसबर्समेंट की जाएगी। अब आपने देखे कि कन्वर्जन का हो गया, सब कुछ हो गया। ये मैंने आपको जो इंस्टेंट बेनिफिट बताए थे वो बेनिफिट बताए थे स्टैम्प ड्यूटी का और कन्वर्जन चार्जेस का। अब आप अपना बिजनेस स्टार्ट कर दिया आपने, तो अब आपको 5 में ऐसे बेनिफिट के बारे में बता रहा हूं जो आपको बिजनेस स्टार्ट करने के बाद में मिलेंगे। सबसे पहला बेनिफिट है SGST का। जी हाँ साथियों, जब भी हम कोई भी अपनी इंडस्ट्री लगाएंगे, होटल शुरू करेंगे, हॉस्पिटल शुरू करेंगे, तो जो भी हम अपने क्लाइंट को बिल जारी करते हैं तो उस पर जीएसटी लगता है। जीएसटी के दो पार्ट होते हैं, SGST और CGST। जो स्टेट का टैक्स है SGST, वो अपन को 75% SGST वो गवर्नमेंट के द्वारा आपको रिफंड किया जाएगा। इसमें ध्यान रखने वाली बात है, जो आप पे करेंगे, मान लो आपने प्लांट एंड मशीनरी जो भी परचेज की है उस पर जो रिइंबर्समेंट होने के बाद में जो नेट जो आप पे करेंगे उसका 75% आपको 7 इयर्स तक गवर्नमेंट के द्वारा रिफंड दिया जाएगा। ये है सेकंड बेनिफिट। अब मैं आपको बात कर रहा हूं इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी की। आपका जो इलेक्ट्रिसिटी बिल आता है उसके अंदर 40 पैसे इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी के नाम से लगा हुआ आता है। तो 7 इयर्स तक हमें इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी की छूट मिलेगी, 40 पैसे पर यूनिट की छूट मिलेगी। और ये जो छूट मिलेगी इसमें एक बार जो एंटाइटलमेंट सर्टिफिकेट जारी हो जाता है वो हम JVN में जो भी अपनी अथॉरिटी है वहां सबमिट कर देंगे, फिर आपको कुछ नहीं करना है। 7 इयर्स तक जो आपको बिल आएगा उसमें ऑटोमेटिक 40 पैसे पर यूनिट का डिडक्शन होकर अपने आप आ जाएगा, आपको इसमें कुछ करने की जरूरत नहीं है। थर्ड बेनिफिट है land टैक्स का। 1 अप्रैल 2019 से land टैक्स भी लागू हो गया है। land टैक्स लागू हुआ है रूरल एरिया के अंदर। पहले रूरल एरिया में land टैक्स था तो बहुत बड़ी जमीनों पे लगता था, लेकिन अब land टैक्स लग गया है रूरल एरिया पे, नगर निगम की जो सीमा है उससे बाहर जो भी land है, रेजिडेंशियल land है और एग्रीकल्चर land है, इसके अलावा कोई सी भी land है, कॉमर्शियल है, इंडस्ट्रियल की है, माइनिंग की है, तो उन सब पे land टैक्स लगता है। और land टैक्स में उन्होंने एक बेसिक लिमिट दी है 10,000 मीटर की। 10,000 मीटर तक कोई भी land टैक्स नहीं है। उसके बाद में land टैक्स अलग अलग 2 रुपए, 3 रुपए से लेकर 15 रुपए मीटर तक का land टैक्स अलग अलग इंडस्ट्रीज के हिसाब से लगता है। तो राजस्थान इन्वेस्टमेंट प्रमोशन scheme के अंदर land टैक्स में भी 100% की छूट दी गई है, यानी 7 इयर्स तक आपको land टैक्स जमा ही नहीं कराना है। जब भी आप कोई भी अपना जो इंडस्ट्री स्टार्ट करें तो आप देखिए कि हमें कितनी land की रिक्वायरमेंट है और हमें कितना कन्वर्ट करा रहा है। और यदि आपके पास ऑलरेडी land ज्यादा है तो ऐसा नहीं कि आप पूरी land कन्वर्ट कराइए, क्योंकि यदि पूरी land कन्वर्ट करा लेंगे तो बहुत तरह के टैक्सेज है वो पूरी land के हिसाब से लगते हैं। यदि आपको लगता है कि मुझे 5 बीघा जमीन में मेरा काम हो जाएगा तो आप फर्स्ट फेज में 5 बीघा जमीन कन्वर्ट करा लीजिए, बाकी जमीन को आप एग्रीकल्चर ही रहने दीजिए। फिर आपको रिक्वायरमेंट होती है तो फेज वाइज हम कन्वर्ट करा सकते हैं, क्योंकि एग्रीकल्चर रखी हुई है तो हमारे पास कई ऑप्शन है कि हम कभी भी किसी भी चीज में कन्वर्ट करा सकते हैं और ये land टैक्स वगैरह हमें उससे एग्रीकल्चर land पे पे नहीं करना पड़ेगा। फिर उसके बाद में बेनिफिट है अपना एम्प्लॉयर्स कॉन्ट्रीब्यूशन का। जब भी आप बिजनेस स्टार्ट करेंगे, स्टाफ रखेंगे, तो इसमें एम्प्लॉयर्स का कॉन्ट्रीब्यूशन जाता है ESI और PF के रूप के अंदर। जो ESI और PF का जो कॉन्ट्रीब्यूशन जा रहा है उसमें जो एम्प्लॉयर्स का कॉन्ट्रीब्यूशन है उसका 75% आपको 7 इयर्स तक गवर्नमेंट के द्वारा रिफंड किया जाएगा। तो ये भी काफी बड़ा एक बेनिफिट है। और बहुत सारे जो इंडस्ट्रीज ऐसी होती है जिनको मंडी से कुछ परचेज करना रहता है, उनका रॉ मटेरियल मंडी से आता है, एग्रो प्रोसेसिंग में है, फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज में है। तो राजस्थान इन्वेस्टमेंट प्रमोशन scheme के अंदर मंडी टैक्स में भी 100% की छूट दी गई है। तो आप अपना जब भी प्लान करें, अपना बजट प्लान करें, तो इसके अंदर हमें SGST की छूट, land टैक्स की छूट, इलेक्ट्रिसिटी में छूट, मंडी टैक्स में छूट, ये सारी छूट 7 इयर्स के लिए दी गई है। अब गवर्नमेंट ने कहा कि ठीक है 7 इयर्स तक तो छूट है, लेकिन आपका प्रोजेक्ट बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट में है या मोस्ट बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट में है, तो ये जो छूट है आपको 7 इयर्स की जगह 10 इयर्स तक के लिए दी जाएगी। और आपको लगता है कि आपका प्रोजेक्ट बहुत बड़ा है, 200 करोड़ रुपए से ज्यादा का है, या उसमें सर्टेन लिमिट से ज्यादा एम्प्लॉयमेंट हो रहा है, तो गवर्नमेंट आपको कस्टमाइज पैकेज दे देती है। कस्टमाइज पैकेज क्या होता है, गवर्नमेंट कहती है ठीक है आप 200 करोड़ का इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, आपको बताइए क्या चाहिए, आपको ये हमें land चाहिए, कम प्राइस में चाहिए, तो गवर्नमेंट आपको land देगी। और जो ये जितने भी बेनिफिट बताए हैं 75 की जगह वो आपको 100% दे सकती है, 7 इयर्स की जगह 10 इयर्स में, मतलब यदि आप ज्यादा इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो इसमें आपको कस्टमाइज पैकेज भी मिल सकता है।
अब ये राजस्थान इन्वेस्टमेंट प्रमोशन scheme हो गई, MLUPI scheme हो गई। एक ऐसी पॉलिसी है एग्रो प्रमोशन एग्री बिजनेस की, यह भी बहुत अच्छी scheme है। बहुत से लोगों को इसका मालूम नहीं होता है, वो राजस्थान इन्वेस्टमेंट प्रमोशन scheme में चले जाते हैं। यदि आप एग्रो से संबंधित काम कर रहे हैं तो मेरा सजेशन है कि आपको इस scheme में लेना चाहिए। इस scheme में आपको इंटरेस्ट subsidy और कैपिटल subsidy तो दोनों साथ ही मिल जाती है। ये scheme ऐसी है कि इसके अंदर आप जो भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं उसका 25% आपको जो एलिजिबल फिक्स्ड कैपिटल इन्वेस्टमेंट है उसका 25% और मैक्सिमम 50 लाख रुपए तक की कैपिटल subsidy मिलेगी। इसके अंदर बहुत सारे सेक्टर्स हैं, मैं आपको कुछ सेक्टर्स बताना चाहता हूँ। हनी प्रोसेसिंग का है, मिल्क प्रोसेसिंग का है, इवन बेकरी है, दाल मिल है, ऑयल मिल है, ये सारे एग्रो प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज में आते हैं। वेयर हाउस है, कोल्ड स्टोरेज है। वेयर हाउस के लिए मैं बताना चाहता हूं कि अभी बहुत सारे वेयर हाउस बन रहे हैं, लोगों को कंफ्यूजन है। वेयर हाउस के लिए भी 3 scheme है। देखिए, एक scheme है नाबार्ड की। नाबार्ड की scheme में आपको 50 लाख रुपए तक की कैपिटल subsidy है वेयर हाउस बनाने के लिए, और वो उसकी एक कंडीशन है कि आपका जो वेयर हाउस है वो नगर निगम की सीमा से बाहर होना चाहिए। सबसे पहले तो यदि नगर निगम की सीमा से बाहर है तो हम नाबार्ड की scheme में जा सकते हैं। सेकंड, जो नाबार्ड के अंदर है वो आपके लिए बाउंडेशन है कि 5 साल तक आप उसको मतलब रेंट पे देना है, आपको किराए पे देना है, लीज पे देना है, तो वो एग्रो प्रोडक्ट और एग्रीकल्चर प्रोडक्ट और फूड प्रोडक्ट के लिए देंगे। अदर देन कोई आप उसके अंदर नहीं रख सकते हैं नाबार्ड के अंदर, नाबार्ड के जो वेयर हाउस है उसके अंदर। थर्ड, 5 साल बाद में आप फ्री है, 5 साल बाद में आप उसको किसी भी कंडीशन में कर सकते हैं। और ये 50 लाख की subsidy है आपको, ये आपको वेयर हाउस बनने तक ही, जब तक आपका वेयर हाउस बनकर तैयार होगा तब तक आपको ये subsidy मिल जाएगी। हमें उनके नाबार्ड के नॉर्म्स के हिसाब से वेयर हाउस बनाना है। ये तो होगी नाबार्ड की scheme. अब आप चाहते हैं कि वेयर हाउस हम ऐसा बनाना चाहते हैं जिसमें हम कुछ भी चीज रख लें, तो जब कुछ भी चीज रखना चाहते हैं तो उसके लिए scheme है रिप्स के अंदर। रिप्स के अंदर आपको ये सारी छूट मिल जाएगी, कन्वर्जन चार्जेस की छूट मिल जाएगी। अच्छा, वेयर हाउस बनाने के लिए एक चीज मैं और बताना चाहता हूँ, अर्बन एरिया में आप वेयर हाउस बना रहे हैं तो इसके अंदर जब land कन्वर्ट कराते हैं तो लीज मनी भी लगती है, लेकिन आप एग्रो वेयर हाउस बना रहे हैं तो लीज मनी भी 100% एग्जेम्प्ट है। ये एक बहुत बड़ा बेनिफिट है सर। और ये इसलिए आपको जानना जरूरी है कि जैसे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट वाले जब भी कोई डिमांड नोट निकालते हैं तो हो सकता है कि वो अपडेट नहीं हो, तो आपको ये होना जरूरी है। आजकल क्या हो रहा है कि जो क्लाइंट आप जानते हैं साथ साथ अपने पास जो भी क्लाइंट आता है वो पहले पेपर में पढ़ के आता है कि क्या क्या चेंजेस आ गए, यदि हम अपडेट नहीं है तो हम उसको बता नहीं पाते हैं। तो इसलिए क्या है कि बहुत सारे जो यदि आप अपडेट होकर जाएंगे कि ये scheme है ये scheme है, तो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट आपको पूरा आपका हेल्प भी करेगा और आपका काम बहुत फास्ट हो जाएगा।
तो वेयर हाउस के अंदर थर्ड scheme है एग्रो प्रोसेसिंग की। एग्रो प्रोसेसिंग के अंदर यदि अपन वेयर हाउस लेते हैं तो हमें इंटरेस्ट subsidy भी मिलेगी और कैपिटल subsidy भी मिलेगी। कैपिटल subsidy है 50 लाख की और 50 लाख की ही उसमें इंटरेस्ट subsidy भी है। तो मेरा ये कहना है कि मतलब यदि आप कोल्ड स्टोरेज बना रहे हैं, वेयर हाउस बना रहे हैं, एग्रो प्रोसेसिंग की इंडस्ट्री लगा रहे हैं, फूड प्रोसेसिंग की इंडस्ट्री लगा रहे हैं, तो जो Rajasthan agro promotion, agri business, agri export policy है उसके अंदर अप्लाई करेंगे तो आपको इसमें ज्यादा बेनिफिट मिलेगा। अब हम कोई भी बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं तो हमने ये पॉलिसीज देख ली, scheme का देख लिया, कैपिटल subsidy का देख लिया। अब हमें टैक्सेज के बारे में भी बहुत जानकारी रखना जरूरी है। मैं आपको इस तरीके का एक टैक्स, इस तरीके का एक प्रोविजन बताने जा रहा हूं, तो मुझे मालूम है कि 80% लोगों को इसका मालूम ही नहीं है। इसका मालूम कब चलता है? जब उनके पास नोटिस पहुंच जाता है। आपने फैक्ट्री बना ली, मकान बना लिया, होटल बना ली, आपके पास 4-5 साल बाद में आता है कि साहब BOCW labour department से नोटिस आता है कि साहब आपको 1% कॉस्ट का जमा कराना है। और मुझे मालूम है कि जयपुर में भी बहुत सारे नोटिस इशू हुए हैं, यहाँ भी। अब इसकी प्लानिंग अपन करते नहीं है। तो आप जब भी बिजनेस करें, फैक्ट्री बनाए, कुछ भी करें, तो इनिशियल लेवल पे इसकी प्लानिंग कर लेंगे तो एक तो ये कम लग जाएगा इंटरेस्ट में। इसके अंदर इंटरेस्ट है 24%, BOCW के अंदर 24% की रेट से इंटरेस्ट लगता है, पे करना पड़ता है। तो जब भी हम ये देखिए, अभी आप कोई अपना पर्सनल मकान बना रहे हैं या होटल बना रहे हैं, तो पर्सनल मकान के अंदर केवल 10 लाख रुपए तक की एग्जम्पशन है। मतलब आपने 15 लाख का बनाया तो 10 लाख तक कोई लेबर सेस नहीं है, उसके बाद में आपको लेबर सेस पे करना है। लेकिन आप फैक्ट्री बना रहे हैं, होटल बना रहे हैं, कुछ बना रहे हैं, तो उसमें किसी भी तरह की छूट नहीं, जो आपको कॉस्ट है उसका 1% लेबर सेस के रूप में जमा कराना है। तो इसके लिए सर एक पूरी प्लानिंग होती है। सबसे पहले जैसे ही आप लेबर सेस के बारे में है, जब आप कॉन्ट्रैक्टर को कॉन्ट्रैक्ट दे रहे हैं उसी समय आप एग्रीमेंट कर लीजिए और कॉन्ट्रैक्टर के द्वारा ही लेबर सेस जमा करा दीजिए, ताकि आपका खर्चा बहुत कम हो जाएगा। क्योंकि आपने पूरा बना लिया तो लेबर सेस की जो डेफिनेशन है उसमें है कि एक्सक्लूड land, एक्सक्लूड land के अलावा आपने जो भी इन्वेस्टमेंट किया है ना वो सब आ जाएगा। लेकिन आपने इनिशियल लेवल पे उसका रजिस्ट्रेशन करा लिया, इनिशियल लेवल पे आपने जमा करा दिया, तो बहुत सारे जो अपन मटेरियल परचेज करते हैं उस पर वो लेबर सेस से हम बच सकते हैं। land टैक्स हो गया, लेबर सेस हो गया। अब यूडी टैक्स, यूडी टैक्स के बारे में भी मैं आपको बताने जा रहा हूं कि यूडी टैक्स अर्बन एरिया में लागू होता है और land टैक्स होता है रूरल एरिया में। आप बहुत सी जगह मैंने देखे हैं, हमारे क्लाइंट के पास अर्बन एरिया के अंदर है वो रह रहे, फिर भी land टैक्स के नोटिस आ गए और कईयों ने तो वो जमा भी करा दिए। कईयों का अमाउंट कम होता है ना कि सर 40,000 है, 50,000 है, हम तो किसी तरह का ड्यू नहीं रखना चाहते, वो जमा करा देते हैं। लेकिन वो गलत है। आप देखिए, कोई भी आपके पास गवर्नमेंट डिमांड आती है तो आप उसको प्रॉपरली स्टडी कीजिए कि ये क्यों आई है, किस वजह से आई है, इसमें जो रेट लग रही है वो सही है या नहीं। यूडी टैक्स के बारे में बताना चाहता हूं कि आप ध्यान से देखेंगे तो 80% जो यूडी टैक्स के जो अपने पास डिमांड आती है उसके अंदर आपको डिफरेंस मिल जाएगा, एरिया का डिफरेंस मिल जाएगा, रेट का डिफरेंस मिल जाएगा। आप देखेंगे उसके अंदर जो नाम है वो गलत लिखा हुआ है, एड्रेस ही गलत लिखा हुआ है। तो आपको ये सारी चीजें सही करा के, कैलकुलेट करा के यूडी टैक्स को जमा कराना चाहिए। और यूडी टैक्स की भी अपन को जो भी अपन नए इंडस्ट्री लगाएंगे ना, उसके बारे में आपको पूरा देखना चाहिए। अब एक बहुत अच्छा एक जो अभी लागू हुआ है recently, model Rajasthan building bylaws 2020, उसके बारे में मैं बताने जा रहा हूं। अब से पहले क्या था कि अलग अलग डिस्ट्रिक्ट के अंदर अलग अलग बिल्डिंग बायलॉज थे। फिर 2017 में यूनिफाइड बिल्डिंग बायलॉज आया और अब पूरे राजस्थान में मॉडल राजस्थान बिल्डिंग बायलॉज लागू हो गए हैं। तो अब जो अपना है राजस्थान, वो गवर्नमेंट ने कहा है कि वर्टिकल बढ़ेगा, मतलब उन्होंने बिजनेस के जो भी बिल्डिंग बनेगी उसके अंदर अधिक हाइट की परमिशन दी गई है। वो हाइट का उन्होंने हर चीज को क्लियर कर दिया। पहले बहुत सारी चीजें कंफ्यूजन थी, अब वो इस बिल्डिंग बायलॉज के अंदर क्लियर हो गया कि रिजोर्ट क्या होगा, हाउसिंग फार्म हाउस क्या होगा, इको फ्रेंडली हाउस क्या होगा, कहाँ लगा सकते हैं, रेस्ट आप हॉस्पिटल बनाना चाहते हैं उसके लिए मिनिमम land की रिक्वायरमेंट क्या है, सब चीज एकदम क्लियर हो गई। और इसमें कितने कितने चार्जेस लगेंगे। अब देखिए, अब जो नया जो बिल्डिंग बायलॉज है उसकी जो मैं आपको बेसिक इंपॉर्टेंट थिंग्स के बारे में बताने जा रहा हूं। सबसे पहले अब जो सेटबैक है ना, वो सेटबैक कम हो गए हैं। पहले सेटबैक ज्यादा थे, अब सेटबैक कम हो गए हैं। सेकंड, हाइट बढ़ गई है। अब आपको मतलब रोड के हिसाब से और आपके प्लॉट साइज के हिसाब से हाइट उन्होंने परमिशन दे दी है। मतलब 40 फीट रोड पे है, आपका 200-250 मीटर से ज्यादा का प्लॉट है तो आप ग्राउंड प्लस 3 बना सकते हैं। बीच में कोरोना काल में हमने देखा था कि साहब आप एक फ्लोर एक्स्ट्रा बना सकते हैं, तो वो ये मॉडल बिल्डिंग बायलॉज के अंदर आ गया है। और जो इस मॉडल बिल्डिंग बायलॉज में अपने यहाँ टूरिज्म इंडस्ट्रीज के हिसाब से होटल मोटल रिसोर्ट में भी बहुत ज्यादा चेंजेस किए गए हैं। होटल के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि 10% एरिया उन्होंने कॉमर्शियल भी अलाउ कर दिया है। अब आप होटल बना रहे हैं तो आप नीचे शोरूम भी बना सकते हैं। जो टोटल बिल्टअप एरिया आ रहा है आपका, उसमें 10% तो आपको कॉमर्शियल यूज के लिए भी अलाउ है। रिजोर्ट के लिए पहले क्या था कि ग्राउंड कवरेज था 20% और हाइट की थी कि आप 12.5 मीटर से ज्यादा की हाइट नहीं ले जा सकते हैं और ग्राउंड प्लस 2 ही अलाउ था। लेकिन अब ये चेंज हो गया है, अब ये इन्होंने हाइट को कर दिया 15 मीटर। 15 मीटर में आप ग्राउंड प्लस 2 बनाइए, 3 बनाइए, कुछ भी आप बना सकते हैं। तो ये मॉडल राजस्थान बिल्डिंग बायलॉज के अंदर चेंज किया गया है। एक जो सबसे महत्वपूर्ण चेंज किया गया है मॉडल बिल्डिंग बायलॉज के अंदर है, वो है कि 2500 मीटर तक के जो बिल्डिंग प्लान है वो आपको उसके लिए कहीं भी जेडीए के अंदर, नगर निगम में, नगर पालिका में जाने की जरूरत नहीं है। आपके 2500 मीटर तक के जो है बिल्डिंग प्लान आप खुद घर बैठे उसको अप्रूवल करा सकते हैं। क्या करना होगा इसके लिए आपको, आपके जो डॉक्यूमेंट्स है, टाइटल पेपर है, वो जो भी बार काउंसिल का एडवोकेट है वो उन डॉक्यूमेंट्स को सर्टिफाई करेगा कि यस ये टाइटल क्लियर है। उसके बाद में सेकंड है आपने जो मैप बनाया है, जो रजिस्टर्ड आर्किटेक्ट है वो आपके मैप को, बिल्डिंग प्लान को चेक करेगा, आपसे एफिडेविट लेगा। मतलब जो काम यूआईटी वगैरह नगर निगम करना था वो आर्टिकल्स जो आर्किटेक्ट अपने लेवल पे उन सबको करके चेक करके वो उसको सर्टिफाइड कर दिया कि यस ये सही है। उसके बाद में जो चार्जेज होते हैं बिल्डिंग प्लान अप्रूवल के, वो आपको ऑनलाइन जमा कराना है और ये सारे डॉक्यूमेंट सबमिट करने हैं, तो आपका बिल्डिंग प्लान ऑटोमेटिक अप्रूवल हो जाएगा। अभी तक हम देखते थे कि हमें 200 गज का 500 गज का मकान बनाना है, 1000 गज की बिल्डिंग बनानी है, तो जेडीए में, नगर निगम में उसमें नक्शे पास कराने में ही काफी चार्जेस, काफी टाइम लग जाता था। लेकिन अब आपको उस एक चीज का ध्यान रखना है कि जो भी रूल्स के हिसाब से सेटबैक है वो सेटबैक आपको प्रॉपर छोड़ना है। जितने भी हाइट परमिसेबल है उतने ही हाइट तक आपको अपनी बिल्डिंग को बनाना है, उससे ज्यादा आपको नहीं बनाना है। आपने बिल्डिंग बना ली तो बहुत से समय जब हम लोन लेने के लिए जाते हैं तो बैंक हमें कहता है कि साहब इसका कंप्लीशन सर्टिफिकेट लाइए, इसका ऑक्यूपेंसी सर्टिफिकेट लाइए, तो हमें कई साल तो उसको लेने में ही लग जाते थे, उसके प्रोसीजर में लग जाते थे। अब ऐसा कुछ नहीं है। अब जिस आर्किटेक्ट ने आपके नक्शे पास किए हैं वो ही ऑथोराइज है, वही आपको ऑक्यूपेंसी सर्टिफिकेट जारी कर देगा, वही आपको कंप्लीशन सर्टिफिकेट जारी कर देगा। तो ये जो बिल्डिंग बायलॉज में बहुत ही ज्यादा चेंजेज अच्छे किए गए हैं। अभी देखिए ईज ऑफ डूइंग बिजनेस का जमाना आ गया है। गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में भी काम करने का तरीका पूरा चेंज हो गया है। मोस्टली फाइलें ऑनलाइन लग रही है। ऑनलाइन लगने के बाद में भी डिपार्टमेंट के अंदर फाइल ट्रैकिंग सिस्टम आ रहा है कि आपकी फाइल किस व्यक्ति के पास कहां थी, कितने दिन थी, आप उसको व्यू कर सकते हैं, उसमें क्या ऑब्जेक्शन है वो आपके पास ऑनलाइन आ रहा है। जैसे कि इनकम टैक्स में ये फेसलेस असेसमेंट शुरू हो गया है, तो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में भी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में काफी सारे चेंजेज हो रहे हैं जो हमें बिजनेस स्टार्ट करने के लिए पहले की तरह नहीं है। पहले के बहुत से लोग मैं देखता था कि एग्रीकल्चर land पे उन्होंने बना दिया कुछ भी, मैं उनसे पूछता था ये आपने क्यों किया, नहीं सर कन्वर्जन वगैरह में तो बहुत टाइम लग जाएगा और हमें कोई छूट नहीं लेनी। अब टाइम चेंज हो गया सर, अब तो यदि आपने रूल्स से बनाएंगे तो आपको इंसेंटिव मिलेगी, सब्सिडीज मिलेगी। यदि आपने एग्रीकल्चर land पे किया और किसी ने भी शिकायत कर दी तो उसके अंदर आपको परेशानी आ सकती है। मैं ये सजेशन था कि आप किसी भी तरह का बिजनेस करें, उस बिजनेस की पहले पूरी स्टडी करें, उसकी पॉलिसीज देखें और फिर आप उस बिजनेस को स्टार्ट करें। Thank you.